चालू रबी सीजन के दौरान सबसे प्रमुख तिलहन फसल sarson का बिजाई क्षेत्र बढ़कर नए रिकॉर्ड स्तर पर पहुंच गया है, जिससे एक बार फिर इसके शानदार उत्पादन होने की उम्मीद है। अन्य तिलहनों एवं खाद्य तेलों का भाव नरम रहने से sarson का दाम भी न्यूनतम समर्थन मूल्य से नीचे चल रहा है, जिससे किसानों को लाभप्रद वापसी हासिल नहीं हो रही है। अगले महीने से sarson की अगैती बिजाई वाली फसल की छिटपुट कटाई तैयारी शुरू होने की संभावना है, जबकि मार्च से अप्रैल में इसकी जोरदार आवक होने लगेगी। किसान संगठनों के साथ साथ उद्योग व्यापार क्षेत्र के विश्लेषकों का भी मानना है कि sarson का भाव आगामी महीनों में सरकार द्वारा घोषित न्यूनतम समर्थन मूल्य से नीचे रह सकता है। हरियाणा, पंजाब एवं उत्तर प्रदेश के कुछ भागों में अगैती मैच्योरिंग किस्मों की sarson की नई फसल छिटपुट रूप से कटने लगी है और वहां इसका भाव घटकर 4000 से 4300 रुपये प्रति क्विंटल पर आ गया है। उल्लेखनीय है कि केंद्र सरकार ने 2023 से 24 के सीजन हेतु sarson का न्यूनतम समर्थन मूल्य MSP बढ़ाकर 5650 रुपये प्रति क्विंटल निर्धारित किया है, जो 2022 से 23 सीजन के समर्थन मूल्य 5450 रुपये प्रति क्विंटल से 200 रुपये ज्यादा है। नई फसल की sarson का भाव इस समर्थन मूल्य से करीब 30 प्रतिशत नीचे चल रहा है। चूंकि सरकारी एजेंसियां नेफेड तथा हैफेड अभी मंडियों में सक्रिय नहीं हैं, इसलिए किसानों को सस्ते दाम पर अपनी sarson की बिक्री करने के लिए विवश होना पड़ रहा है। समीक्षकों के अनुसार व्यापारी तथा मिलर्स भारी मात्रा में किसानों से ऊंचे दाम पर sarson खरीदने से हिचक रहे हैं, क्योंकि पिछले कई महीनों से sarson तेल एवं खल का भाव नरमी की चपेट में है। विदेशों से विशाल मात्रा में खाद्य तेलों का आयात होने से कीमतों पर भारी दबाव बना हुआ है। किसानों का कहना है कि जब समर्थन मूल्य पर कोई खरीदने वाला ही नहीं है, तब MSP का निर्धारण करने से क्या फायदा। पिछले स्टॉक की sarson का दाम भी घटकर 4,800 रुपये प्रति क्विंटल के आसपास रह गया है, जो 5,450 रुपये प्रति क्विंटल के न्यूनतम समर्थन मूल्य से काफी नीचे है। देश में पाम तेल, सोया तेल एवं सूरजमुखी तेल का बेतहाशा आयात हो रहा है, जिससे सोयाबीन के दाम भी नरम पड़ गए हैं। Bureau report, Market Times TV.